जब राम और लक्षमन गूमते हुए माबन देवी के धाम पे आये तो यहीं बालमिकीजी से भी मुलाकात हुए और यह लोग और कुछ का जन्मस्थल भी बताया जाता है बजर साथ में एक बार आये थे मान के आये थे कि हमको भी कुछ आगे बढ़ जाएंगे तो फिर यहां पर दर्शन करने आएंगे हमें विश्वास था आज आया गए फिर कि जब सीता जी आये थे यहां पर लचमर जीन उनको यहां पर जंगल में छोड़ा था अपना उन्होंने नाम बालमिकी जी इसे पूछ करके बंदेवी जी रखवाया जो भी मनकामना आदमी मानता है फुदा होता है और इसका अगर हम बात करते हैं कितना प्राचीन है तो बात पहुचेगी रामाइड गाल तक क्योंकि इस जगहा की जो बाते हैं जो प्रसंग है वो मातासीता से भी जुड़े हुए है तो बाचीत करेंगे इस मंदिर में जो लोग इस समय पुजारी है पंडित है उन लोग पुराना मंदिर है और हमारे पांचों पीड़ी भी गई है लोग उतना बताते हैं कि वह भी लोग पुराना ही बताते हैं देख नहीं पाए कि कपका मंदिर बना है बहुत पुराना मंदिर है और बहुत दूर दूर से लोगों आतमी आते हैं या दर्शन करते हैं साधी भी यहां पर जो देवी जी हैं किस रूप में विराजमान है यह मंदीर हजारों साल पुराना है और इस मंदीर का जिक्र रामायड में भी किया गया है जब राम और लक्षमन गुमते हुए माबन देवी के धाम पे आये तो यहीं बालमिकी जी से भी मुलाकात हुई और यह लो और कुछ का जन मस्थल भी बताया जाता है जो भी भक्त आते हैं मनुकामना पूर्ण हो जाती है उनकी तो फिर आते हैं दर्शन करने के लिए जो एक बार आते हैं तो कभी हजारों बार आते हैं उनकी मतलब मनुकामना पूर्ण होती जाती है उनको जैसे जैसे बढ़ते जाती हैं उससे आकर कि जो अपना पुजा प पूरा यह जो है कि बीच जंगल में माताजी निकली है इधर नदी है नदी किना नदी से इस पार जो कोई जंगल में आ नहीं पाता था कोई यादा उसका तब खराब हो जाते हैं पुराने लोग बताते से कि मतलब इसे इसे गालत गुजर से यहां से कोई एक पत्ती भी बहुत जगत्या हैं हम दो अजर साथ में एक बार आये थे मान के आये थे कि हम कभी कुछ आगे बढ़ जाएंगे तो फिर यहां पर दर्शन करने आएंगे हमें विश्वास था आ जाया गए फिर साथ की बादा 17 साल बाद फिर जी 17 साल में कितना बदला हुआ दिख रहे है हम लोग हरमेशा नौरातरी में आते रहते हूं और यहां पर हे मांना यह गया है कि जैसे जो सिता जी इहां पर जैसे जो धर्ती में मतलब समाग गैती तो सभी लोग पड़े होंगे तो यहां पर ही सीता जी ने धर्ती माता से प्रातना किया था कि आप मुझे अपने आप में विलीन कर लिजी तो यह धर्ती माउप जो फटी थी और सीता जी उसमें समा गई थी वही अस्थान है यही बन्देवी और यहां से जुड़ी क्या हसा, आप लोग आते हैं, तो विश्वास होगा एक माता के ऊपर, बिल्कुल सार, बहुत ज्यादा विश्वास है, और यहां पर मनुकामनाये जो होती है, हम लोगों की पूड होती है, माता जी के दर्सन होते है, शकून मिलता है, सान्ती मिलती है, जैसे आप बहुत ज्यादा परसान है और आईए यहां इस धाम पर, तो बिल्कुल आपको एकदम नॉर्मल्टी मतलब बिल्कुल अच्छा मौसूस होता है, मैं अपने परिवार के साथ अक्सर आती रहती हूं, यहां पर, आप बताएं इस मंदिर के बारे में, क्या जाती हैं सर, और अक्सर करके यहां पर काफी भील लगी रहती है, अगर नौर्टी नहीं भी हो, फिर भी यहां पर भील लगी रहती है सर, बहुत अच्छा लगता, बहुत सुकुन मिलता है, यह मातरा रानिड का क्रिपा है, सर यहां पर बंदेवी नाम इसलिए उनका पढ इसलिए आज बंदेवी से बहुत प्रसीद है माता रानी। इसलिए आज दर्सन करा देते हैं अच्छा दिन है। आज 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 आपने सुनी मा वंदेवी का जो मंदेर है उससे जुड़े हुए प्रसंग के किस तरह से ये मंदिर रामायड काल से जुड़ा हुआ है। इस तरह से माता सीता का यहां पर रहना हुआ जो शुरुतिया है उसके अनुसार किसना से लवकुश का जन्म यहां पर होने की जो बाते हैं वानमी के रिशी का आश्रम इन सभी चीजों के बारे में आज आपने यहां पर जाना। और यहां की जो मानिता है आस्था है उसी की वज़ा से बहुत दूर दूर से भक्त जो है वो यहां माके दर्शन के लिए आते हैं शले शरूरा काउनेंचर